अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम दो से चार साल तक के बच्चों के लिए जो कहानियों की किताबें सेलेक्ट करते हैं उसका एक और इम्पॉर्टेंट Contextual Attribute पढ़ेंगे जिसका नाम है The Language, कि उसकी The Language कैसी होनी चाहिए और बच्चों की कहानी की किताबों में The Language क्या रोल प्ले अदा कर, करती है बच्चों को समझाने में, उनके इंटरेस्ट को ट्रिगर करने में और उनको लाइफ लॉन्ग लर्नर बनाने में। तो इसको हम देखते हैं। सबसे पहले आपके सामने मौजूद है कि आपके लर्निंग ऑब्जेक्टिव क्या हैं और आपके लिए रेफरेंस भी मौजूद है जहां से ये कंटेंट लिया गया है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि दो से चार साल तक का बच्चा The Language सीखता कैसे है। The Language में इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कॉन्सेप्ट। बच्चों को कंसेप्चुअल सपोर्ट देने के लिए ये ज़रूरी होता है कि जो कॉन्सेप्ट आप कहानी में इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो कॉन्सेप्ट बिल्कुल कंक्रीट हो। कंक्रीट होने का मतलब ये है कि वो क्लियर हो और उनकी एक सिंपल और क्लियर डेफिनेशन मौजूद हो, कोई एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट उसके अंदर मौजूद ना हो, ऐसा हो जो विजुअली देखा जा सकता हो, छुआ जा सकता हो, जिसे बच्चे आसानी से समझ सकते हों। इसीलिए उसका सिंपल होना भी ज़रूरी है और ये भी ज़रूरी है कि बच्चे उस कॉन्सेप्ट को जानते हों। और इसके साथ बहुत जो इम्पोर्टेंट चीज़ आती है वो ये आती है कि वो कॉन्सेप्ट उनकी लाइफ में इम्पॉर्टेंट हो, चाहे वो उनकी आगे स्कूल में चलने वाली एकेडमिक लाइफ है या उनकी इमोशनल, सोशल और पर्सनल लाइफ है। आ, और सबसे अहम चीज़ इसके अंदर ये है कि बच्चों के कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, उनकी थिंकिंग डेवलपमेंट में भी और उनकी The Language डेवलपमेंट में भी। अब हमारे सामने ये चीज़ें मौजूद हैं कि किताब के अंदर क्या चीज़ें मौजूद होती हैं जो बच्चों को किस किस्म की चीज़ों में हेल्प करती हैं। हमारे सामने एक वैरायटी ऑफ कॉन्सेप्ट जो हैं वो मौजूद होते हैं। सबसे पहले हम सिंपल एक्शंस जो हैं वो भी कॉन्सेप्ट रखते हैं, हम बच्चों को कहानियों के थ्रू वो भी इंट्रोड्यूस करवाते हैं। फॉर एग्जांपल कंक्रीट के अंदर आ जाएगा और सिंपल और फेमिलियर कॉन्सेप्ट में आ जाएगा eating, drinking, walking, laughing, playing football, या आप बाइक राइड कर रहे हैं, ये सिंपल कॉन्सेप्ट है। उसके बाद हमारे पास कॉन्सेप्ट में आ जाएगा कि बच्चे The Language से रिलेटेड कॉन्सेप्ट जो हैं वो समझना शुरू कर देते हैं, आप प्रोनाउंस समझना शुरू कर देते हैं और प्रपोजिशंस के जो फ़र्क हैं वो उनको पता चलना शुरू हो जाते हैं आपकी The Language जो कि आप कहानियों में इस्तेमाल कर रहे हैं या ऑथर ने लिखी है उसके थ्रू। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है हमारे सामने कि बच्चे किस किस्म के ब्रॉडर कॉन्सेप्ट जो हैं दो से चार साल तक का बच्चा उनको समझ सकता है। सबसे इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो बच्चा समझ सकता है, जो उसकी ज़िंदगी से रिलेट करता है, वो है फैमिली। आ, वो व्हीकल्स जो वो इस्तेमाल करते हैं अपने घर में या उनके व्हीकल्स को इस्तेमाल करते हुए स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, मार्केट जाते हैं, colours, animals, locations, time, object, plants, ऐसे बहुत से कॉन्सेप्ट हैं जो बच्चे की लाइफ से भी रिलेट करते हैं डायरेक्टली आ, उसकी इमोशनल लाइफ से, उसकी पर्सनल लाइफ से और बाद में उसकी एकेडमिक लाइफ से। तो ये कॉन्सेप्ट जो है बच्चे इजीली समझते हैं, इससे फेमिलियर भी होते हैं और इन कॉन्सेप्ट को जब हम कहानियों में पेश करते हैं या ऐसी कहानियाँ जिनमें ये कॉन्सेप्ट हो तो बच्चे उसे आसानी से अंडरस्टैंड कर लेते हैं और उसमें अपना इंटरेस्ट मेंटेन रखते हैं। आ, अगली इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि वो जो भी कॉन्सेप्ट हम प्रेजेंट करने जा रहे हैं they should be easy to comprehend. उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि दो से चार साल तक के बच्चे को आप अपने जहन में ले आइए। अब ये देखिए कि वो बच्चा कितना बोल सकता है, कितने लंबे जुमले समझ सकता है और उसकी रीडिंग कैपेसिटी कितनी बड़ी होती है। डेफिनेटली इसका मतलब ये है कि आपका दो से चार साल तक का बच्चा जो भी उसकी कहानी हम उसके लिए लेंगे वो कहानी में शॉर्ट सेंटेंसेस होने चाहिए, वर्ब सेंटेंसेस होने चाहिए। आ, अगर उसके अंदर रेपिटिशंस होती है, उसके अंदर राइम्स हैं, उसके अंदर सिनोनिम्स और एंटोनिम्स मौजूद हैं तो बच्चा उसे आसानी से पढ़ लेता है। उसमें पोइम्स हैं, टेल्स हैं, कहानियाँ ऐसी हैं जिसमें कॉमिक है जिसे पढ़ के वो हंसता है, एंजॉय करता है और वो कहका लगाता है। तो ये वो कहानियाँ हैं जिससे बच्चे की लैंग्वेज डेवलपमेंट में उसको मदद मिलती है। इसके अंदर बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरीज आती हैं जो टंग ट्विस्टर्स होती हैं या ऐसी स्टोरीज जिसको हम फेबल्स कहते हैं। ये कहानियाँ बच्चों के इंटरेस्ट को ट्रिगर करती हैं और उनकी वोकैबुलरी, उनकी लैंग्वेज और उनकी कॉग्निटिव प्रोसेसेस में मदद करती हैं। क्या थीम्स होने चाहिए कहानियों के जो दो से चार साल तक के बच्चों को हमें देनी चाहिए? सबसे इंपॉर्टेंट थीम हमारे सामने आता है जिसके अंदर हम एक रियलिटी को रिफ्लेक्ट करते हैं और ये सामने रखते हैं कि बच्चे जो हैं वो अपने आप को उस रियलिटी में एक्चुअली ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं, उस करेक्टर में अपने आप को समझते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो आप करेक्टर उसमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो बच्चे की एज और उसकी रियलिटी से मैच होना ज़रूरी है। एक ऐसे करेक्टर जिसके अंदर फ़न हो, जिसके अंदर मज़ा आ रहा हो और कह के लगाने का जी चाहे, जो खेल रहा हो, जिससे बच्चा अपनी एनर्जी को उसकी एनर्जी से मैच कर सके, वो करेक्टर्स जो होते हैं बेहतरीन थीम के तौर पर रिप्रेजेंट होते हैं जिसको बच्चे इंजॉय करते हैं। और इसके अलावा हमारे पास इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि हम जब थीम्स चूज़ कर रहे होते हैं तो वो थीम्स जिससे बच्चे के अंदर सेंसिटिविटी डेवलप हो और जो उसकी एज की इमोशनल रिक्वायरमेंट है वो थीम भी बच्चे बहुत पसंद करते हैं, जैसे कि फैमिली, सेंस ऑफ शेयरिंग और अचीवमेंट एंड काइंडनेस। ये वो चीज़ें हैं uh, जो हमने बच्चों को सिखानी है और बच्चे इन चीज़ों को कैसे सीखते हैं अगर वो ज़बरदस्त तरीके से रिप्रेजेंट की जाएँ, जैसे कि वो एंटरटेनिंग हो, उनको देख के वो एंजॉय करें, वो इंटरेस्टिंग तरीके से सिनेरियो खींचा गया हो और उसको थोड़ा सा रिडिकुलस बनाएं ताकि बच्चे कह के लगाएं, उसको एंजॉय करें, उसको देखें तो उनको मज़ा आए और वो उनको हैरान कर सकती हैं। कुछ मिस्टीरियस और अस्टॉनिशिंग कैरेक्टर्स हो सकते हैं और फिर कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एलिमेंट्स हो सकते हैं कि जहां हम थोड़ा सा रियलिटी को बढ़ा के बताते हैं जिसे बच्चे खूब इंजॉय करते हैं। तो ये वो थीम्स हैं जो कि मदद करते हैं बच्चों को उनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट में और जिसकी वजह से बच्चे जो हैं अपनी लैंग्वेज डेवलपमेंट के माइलस्टोन्स को बहुत अच्छे तरीके से अचीव कर सकते हैं। Thank you so much.